क्या आप जानते हैं कारकों के प्रकृती उधारन के लिए सफित फुल के कारक कैपिटल वीवी को जिनो टाइप तथा इनसे प्रदर्शित लक्षनों को फिनो टाइप कहा जाता रहा है अर्थात कारकों के समगर समों जिनसे लक्षन पदर्शित होते हैं जीनो टाइप है तथा बाहे रूप से दिखाई देने वाले लक्षनों को फिनो टाइप कहा जाता है मगर वैग्यानिक ए जोहंसन ने पहली बार जब 1909 में विवित्ता समन्दी अध्यन के अपने परचे में इस शब्दों को प्रस्तावित किया तो उन्होंने लिखा जीन, योगमक, ग्यामिट या उनके मेल से बनी कोशिका में पाई जाने वाले कारकों की इकाई है और समगरी जीन, योगमक या कोशिका का जीनो टाइप है जीवों में पेड़ी दिर पेड़ी काफी जीनो टेपिक समानता पाई जाती है एक जैसे जीनो टेपिक समानता वाले जीवों में विभिन्न पर्यावरन के प्रभाव से उत्पन भिन्न प्रकार फिनो टाइप है यानि जीनो वन्शांगत लक्षन है और फिनो टाइप अवन्शांगत लक्षन दर्शाता है इस अनुच्छेट से हमें ये समझ में आता है कि वैज्ञानिक शब्दों का उपयोग वह अर्थ समय के साथ बदलता है 15.2.5 मैंडल की नियम मैंडल स्लो मैंडल को अपने अनुमान एवन प्रयोगों से पता चला कि पराकन वे बिजान बनती समय एक जोड़ी कारक में से दोनों कारक अलग-अलग हो जाते हैं यानि बैंगनी या सफित फुल वाले मतर के पौधे के युगमक अर्थात पराकन या बिजान में एक बैंगनी कारक या एक सफित कारक होगा बिजान और पराकन के मेल से बने बीज में रंग के दो कारक होंगे ये दोनों बैंगनी कैपिटल वी वी दोनों सफित स्मॉल वी वी या एक बैंगनी एक सफित कैपिटल वी स्मॉल वी हो सकता है मेंडल के अनुसार युगमक में कारक एक दूसरे से प्रितक होकर पहुंचते हैं यह मैंडल के प्रिथक करण का नियम law of segregation है मैंडल ने प्रयोग सिर्फ एक एक गुण के साथ ही नहीं किया उन्होंने यह भी देखने की कोशिश की कि यदि एक से अधिक गुणों का विशलेशन एक साथ किया जाए तो क्या होगा वे देखना चाहते थे कि क्या दो गुण या तीन गुण एक दूसरे को प्रभावित करेंगे एक से अधिक गुणों को लेकर दिये गए प्रयोगों तथा उनसे संबंदित नियम का विवरण परिशिष्ट में है क्या आप जानते है मैंडल ने वंशांगति के अवधार्णा को विक्सित करने के लिए लेंगिक प्रजनिन करने वाले जीवों में विप्रित एवं समान गुणों के कारकों के जोड़े संबंदि जो अध्यन किये वे अनुवंशिके के आधार बनी पर उनकी जीवनकाल में कोई इसे समझ नहीं पाया उनकी मौत के लगबग 30 साल बाद इसे सराहा गया आज हम जानते हैं कि ऐसे भी परिस्तित्या है जहां मैंडल नियम हुबहु लागु नहीं होते उधारन के लिए अलेंगिक प्रजनिन करने वाले जीव में तथा जिन में गुण सुत्र जोड़ी में नहीं होते सरसों में गुण सुत्रों का चार गुणित समू है तो गेहों में दो से लेकर बारा गुणित गुण सुत्र की समू होते है या जिन में एक ही गुण के एक से जादा प्रभावी कारक है मानु रक्त समू 15.3 मानों में मेंडेलियन नियम अनुसार आनुवांशी की Human Inheritance on the Basis of Mendel's Law क्रिया कलाप एक में हमने कुछ लक्षनों का अध्यन किया था उसमें मेंडेलियो लक्षन था तुड़ी में गढधा यह मेंडेलियन नियम के अनुसार एक से दूसरी पेड़ी तक पहुंचता है सिकल सेल एनिमिया भी लगबग ऐसा ही एक लक्षन है 15.3.1 सिकल सेल कारक और अनुवांशी की Factors for सिकल सेल एनिमिया and their inheritance मनुष्य में 11.1 नंबर के अलिंग, ओटोजूम, गोंसुत्र में हीमोगलोबिन प्रोटीन बनने का कारक पाया जाता है इससे सामान्य हीमोगलोबिन प्रोटीन वो गोल लाल रक्त कुशिका बनती है इसके कारक को दर्शाने के लिए चित्र में Capital RR सामान हीमोगलोबिन बनाने वाले कारक के लिए लिया गया है इसी कारक में बदलाव से हीमोगलोबिन की सनरशना में अंतर होता है जिससे रक्त कुशिका हंसियाकार हो जाती है चित्र में इस अवस्था के कारकों को स्मॉल आर आर दोरा दर्शाया गया है हसियाकार कुशिकाओं में ओक्सिजन ग्रेंड करने की शम्ता बहुत कम होती है साथी एक सामन्य गोल रख्त कुशिका का जीवनकाल जहां 100-120 दिन है एक हसिया कार कोशिका का जीवन काल मात्र 15 से 20 दिन का होता है इस प्रकार रक्त कोशिकाओं के आकार में बदलाव तथा ओक्सिजन ग्रेन करने की शमता में कमी से रोगी बहुत जल्दी ठक जाता है यह तब घातक होता है जब इसके कारक सम रुपी स्मौलारार अवस्था में होते हैं सामान ने हीमोगलोविन संबंदी कारक जिससे गोल रक्त कोशिका बनती है हेमोगलुबिन के संरचना बदलने वाले कारक जिससे हंसिया का रक्त कोशिका बनती है पर प्रभावी होते है